प्रेपरेशन एंड स्टेरिलाइजेशन ओफ एक्सप्लांट इससे पहले कि हम यह देखें कि हम एक्सप्लांट को कैसे स्टेरिलाइज और प्रेपेर करते हैं उससे पहले हम यह जान लेते हैं कि एक्सप्लांट क्या होता है X-Plant, Plant का कोई भी वो पार्ट होता है जिसे हम Plant Tissue Culture में Whole Plant को Generate करने के लिए यूज़ करते हैं Initially, हम X-Plant को Plant Body से Excise करते हैं उसको Laboratory Sterilized Condition में Neutron Culture Medium के उपर ग्रोव करवाते हैं उस Neutron Culture Medium के अंदर वो तमाम Neutrients और Essential Hormones present होते हैं जो Plant की Growth के लिए Required हैं उसकी Examples हैं Root Fragments, Shoot Fragments, Leap Sections, Noddle Sections, Seeds, Anthers, Pollen, Ovaries, Etc X-Plant को हम Use कहां पर करते हैं? X-Plant को Plant Tissue Culture में Use किया जाता है Plant Tissue Culture जैसे के हम पहले Experiments में Discuss कर चुकी हैं एक Set of Techniques हैं जिसके अंदर हम किसी भी Plant Cell, Tissue या Organ से Whole Plant को Regenerate करवाते हैं Plant Tissue Culture का Concept उस वक्त Arise हुआ जबके एक German Botanist ने Plant Totipotency का Concept दिया Plant Totipotency के According, Plant का कोई भी Cell और कोई भी Part इतनी Capability रखता है कि वो Whole Plant में Regenerate कर सके Plant Tissue Culture की कुछ Applications हम Already Discuss कर चुके हैं और कुछ Applications हम यहाँ पर दुबारा से देखते हैं Plant Tissue Culture किसी के Important Plant Species जैसे के Ornamental Plant, Forest Trees, इस Pharmaceutically Important Plants की Clones को Produce करने के लिए यूज होता है और इस Process को हम Micro Propagation किते हैं Plant Tissue Culture High Quality Planting Materials जैसे के Flowers, Fruits और Vegetables को अब्टेन करने के लिए यूज किया जाता है इसके इलावा Plant Tissue Culture से हम Important Secondary Plant Products की Industrial Scale पे Large Scale Production करवा सकते हैं Plant Tissue Culture के कुछ Basic Steps हैं और में First One है Selection of X-Plant and Sterilization of X-Plant Second Step है Preparation of Culture Medium Third Step है Sterilization of Culture Medium Fourth Step है Inoculation of X-Plant Fifth Step है Incubation of X-Plant Sixth Step है Acclimatization for Growth Tissue Culturing Techniques के लिए हमारा Environment और हमारे सारे Consumable items का Sterilize होना बहुत जरूरी है Consumable items को हमने sterilize कर लिया है और जो Water हम यूज करेंगे रिंसिंग के लिए उसको भी Autoclave कर लिया है इसके अंदर हाथ क्यूंकि हमारे बहार लेमेनर्स के लिए बहार थे हम उनको सर्फेस टेरलाइस करेंगे 70% Ethanol से Ethanol को कुछ देर के लिए रब करेंगे और फिर एक टिशू पेपर से क्रीन कर देंगे अपनी वर्ट पेंच को भी हम क्लियर करेंगे टिशू पेपर से हम 70% Ethanol से सलूशन से अपने सर्फेस को क्लीन कर लेते हैं लीट जो के हमने अपने प्लांट से एक साइस किये हैं उनको हम एक बार आटोकले वाटर से वाशिंग दे चुकी हैं अब इनकी सर्फेस स्टेरिलाइसेशन को स्कार्ट करते हैं उसके लिए हम 15% लीट सलूशन पेट्र डिश में पोर करेंगे अपने लीट को लेंगे और लीट सिलूशन के अंदर डिप करेंगे इसको कवर करने के बाद स्लाइटली शेक करेंगे ताके ब्लीट सिलूशन लीट की अपर सर्फेस पे आचाए इसके पाद हम अपने लीट को अपसाइड डाउन करेंगे और इसको 20 मिनट के लिए यहां पे छोड़ देंगे इसके नेक्स्ट अप में हम अपने लीट को टेक आउट करेंगे और एक और पैट्री डिश में इसमें हम डिसिंफेक्टन सिलूशन आड करेंगे उसमें डिप कर देंगे उसमें डिप कर देंगे इसको मार्ड शेकिंग देंगे ॅको दोनुों सेर्फिसज्ब कवर रोग दिसंफेक्टन सीलूशन से इसको मार्ली इसको मawlड शेकिंग देते निए लीट सेर्फिस्ब कवर कर ले और फाइब मिनिट के च्पर देंगे पाइव मिनिट्स के बाद, हम उपनी लीफ सर्फिस को अपसाइड डाउन करेंगे. पॉलरड बाइव माइड चेकिंग. और दुबारा से इसे फाइव मिनिट्स के लिए रेस्ट देंगे. इसके बाद, हम एक पैट्री डिश में आटोक्लीफ डी आइनाइस वाटर एड़ करेंगे. ताके इन केमिकल्स को अपनी लीफ सर्फिस से रिमूफ कर सकें. हम अपने लीफ को क्लोरॉक सलेशन से निकालेंगे. और रिंसिंग देंगे. उसके बाद, एक फ्रेश वाटर में अपने लीफ को शिफ्ट कर देंगे. रिंसिंग प्रोसेस हम टू तुर त्री टाइम्स रिपीट करेंगे, ताके जितने भी हर्ष केमिकल्स ने वो लीफ की सर्फिस से रिमूफ हो जाए. हम अपने लीफ को स्टेरलाइस फिल्टर पेपर क्यूफ करेंगे. स्लाइटली प्रेस करेंगे ताके बॉटर सोक हो जाए. और फर्दर लीफ को ड्राइ होने के लिए रख देंगे. यही प्रोसेस हम अपने सेकंड लीफ के साथ भी रपीट करेंगे. हमारे लीफ स्टेरलाइस हो चुके हैं, अब एक पंक्चर की हल्प से जिसको हमने पहले स्टेरलाइस कर लिया है, आपने लीफ की डिस्प्रेपेर करेंगे. करेंगे. झाल झाल लीव डिसको हम कलेक्ट करेड लेंगे अपनी अल्रडी प्रपेर्ड मीडिया प्लेट के उपर हम लीव डिसको रखतेंगे मीडिया हम एमेस मीडिया यूज कर रहे हैं जो के हम ने प्राक्टिकल नेमर बन और तु में प्रपेर किया अपनी लीव डिसको केरफुली उठाएंगे हम अपनी पैटर डिसको क्लोस करेंगे पराफलम से राप करेंगे और 37 डिक्री सेल्सियस पर इंक्यूबेट करतेंगे 37 डिक्री सेल्सियस पर पैटर डिसको इंक्यूबेट करने के बाद हम अपने टेंपरेचर और लाइट इंटेंसिटीज को सेट करतेंगे अक्वर्डिंग तो आवर एक्स्परिमेंटल रिक्वार्मेंट्स उसके बाद 2-3 रेस के बाद हम इनकी ग्रोफ को अब्सर्फ करेंगे और फिर सब कल्चुरिंग से फर्दर प्रॉपगेट करते जाएंगे प्रॉपगे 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 बाद प्रॉपगे